तो हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब मेरा नाम है इम्तियाज और आप देख रहें मेरा यूट्यूब चैनल टेक्नोज बाइक विलॉक्त मेरे पास आज हीरो की पैसन प्रो बाइक और जिसमें प्रॉब्लम आई हुई है साइड इस्टैन की पिले बहुत जाद हो गई यह दो को पिले बहुत जाद हो गई है जब हम साइड इस्टैन लगाते हैं तो हमारी गाड़ी जो बहुत ज्यादा जुक जाती है गिर भी जाती कभी-कभी तो इसी को हम सही करेंगे इसकी पिले को कैसे करना वह आज आप लोगों को बताएंगे तो आप लोग वीडियो पर बने रह दो आएगी मैं कोशिस कर रहा हूं यहां से नहीं निकल रहे हैं तो नीचे से इस तरीके से उठाएंगे तो यह दो हमारी स्प्रिंग बाहर हो गई इस तरीके से बाहर कर लेना आप इसके बाद हमारे जो 17 नंबर का बोल्ट यहां पर पीछे देख रहा हूं तो पीछे नह तो यहां से हमारा बोल्ट खुल गए बाल बोल्ट निकाल लिए इसके बाद यह सेंसर जो साइड स्टैन बताता है मीटर में तो इसके बाद यह स्टैन निकल गया अब यह स्टैन में क्या हुआ है मैं आप लोगों को बताता हूं यह स्टैन में जो पिले देख सकता आप ल प्लेे बहुत ज़्यादा यह देखो इसका प्लेज कम करने केलिए इस तरीक से यहां पे रखके इसमें चोट मारए नहीं तरप मारता हूं इसमें हताउडी यूज करता हूँ और यह देखो इस तरीके से इसका गयप कम करना है यहाँ पर मारना है चोट इस तरीके से इस तरीके से यहाँ पर चोट मारना है अगर हाथ में लगे तो आप कपला से पकड़ सकते हो कोई दिक्कत नहीं यह देखो इस तरीके से इसमें यह यहां पर देखो गैप बिल्कुल कम हो गया बहुत कम हो गया तो चलो अब इसको हम लगाते हैं बाइक में तो चलो फटा-फट से लगाते हैं यहां पर आप लोगों को सबसे पहले दिखाते हूं यह देखो इसका गैप इतना कम हो गया है तो अभी इसका गैप लगरा बहुत कम हो गया है यहां पर बैठेगा या नहीं तो मैं कोशिस करता हूं बैठाने की यहां से देखो इस तरीके से बैठाएंगे पर इसमें इसका जो पिले वो ज्यादा हो गया है तो चलो इसको हम क्या करते हैं यहां से हतावड़ी लेते हैं यह देखो यह गैप जो बहुत कम है कि यहां पर बैट आने कि कोशीज कर रहा हुए अगी है तो यहां पर नहीं है पर पो पोना सोँ गया है और जो चड़ गया है, हैं यह सब तरह देगा प्वह ना पर वह एक बाहना थे lied तो अभीब नहीं जा रहा है तो क्या करेंगे इसका बाटता और ज्यादा करेंगे कचι हम में हमने किया किया इसका गयाभ ज्यादा कम कर दिया थोड़ा सा और बढ़ाते हैं यहां पर इस तरीके से इसका गयाभ थोड़ sound बेटा ला लेना अगर आप लगाते हैं तो सब्सक्राइब को लेते हैं यहां पर थोड़ा सा इंजन डाल लेंगे इस तरीके से ताकि जो बोल्ड में जो वाइसर हो फिरी हो जाए यहां से अब हमको बोल्ड को फुल टाइट कर देना उसके बाद इसके माप लोगों को प्ले दिखाता हूं कितनी कम हो ग लेते हैं ऐसे लाइना इस तरीके से यह एपर भाचा की साइड में आएगा इस त्रीके से लगा लेना घर हम इसको नहीं लगा तो हमारायेंट स concerned काव जलने लगते है लाइट सेंसर हम लगाकर से इसके जो बोल्ट है बोल्ड को क्पूल टाइट कर लेना तो चलो byल्ट को इसके बाद इसकी इस की इस पूरिंग बताते हैं कैसे लगाना आप लोगों को कि दृस आप आ इस थायड का मारा बोल्ट हो गया टाइट अब इसमें क्या करते हैं हम आई लिंग करते हैं this बोल्ट जो बिल्कुल टाइट हो चुका यह टाइट कर रहूं यह इतना प्लायट हो चुका है और इसके बार इसमें आप इसमें करते हैं इसको पूरा του करते हैं यह को इस तरीकिव से आइल डाल के स्कों फिरी कर लेना सुपnement को अब सब्सक्तारТыint को सब्सक्राइब निकले ना इसलिए दबाना है तो यहां पर हम स्प्रिंग को दबा लेती यह दब गई आप हमारे सब्सक्राइब प्रॉपर होगा यह देखो नीचे भी चला गए अब इसमें प्ले तो थोड़ी से बिल्कुल यह थोड़ी से प्ले रहनी चाहिए वह रहनी ही कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि इसी तरह कि मैं नहीं नहीं वीडियो लाता रहा हूं तो चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो